आज हम आपको एक Puppet Show दिखाएँगे और ये है हमारी कहानी के पात्र। एक बार राजा कृष्णदेव राय के दरबार में एक व्यापारी आया। उसने महाराज से कहा, मैंने आपकी मंत्रिमंडल की बहुत प्रशंसा सुनी है। आज्ञा हो तो मैं उनकी एक परीक्षा लेना चाहता हूँ। महाराज ने कहा, अवश्य, यह काफ़ी दिलचस्प होगा। व्यापारी ने तीन गुड़ियाँ निकाली। तीनों गुड़ियाँ देखने में एक समान थीं। उसने कहा, भले ही ये तीनों गुड़ियाँ एक जैसी दिखती हों, लेकिन इनमें एक अंतर है। बस आपके मंत्रियों को वह अंतर मुझे बताना है। मैं सात दिन पश्चात पुनः आऊँगा। राजा ने मंत्रियों को गुड़ियों का अंतर ढूँढने के लिए कहा। सबने प्रयत्न किया, परंतु किसी को भी वह एक अंतर नहीं मिला। दिन बीत रहे थे और राजा की चिंता बढ़ रही थी। यदि कोई उत्तर नहीं दे पाया तो राज्य के लिए लज्जा की बात होगी। राजा ने तत्काल Tenali रामा को बुलावा भेजा। राजा ने कहा, अब राज्य का सम्मान तुम्हारे हाथों में है। निश्चित दिन आ गया। मंत्रिमंडल, राजा, Tenaliram और व्यापारी सब दरबार में उपस्थित थे। सबकी जिज्ञासा चरम सीमा पर थी। Tenaliram ने बड़ी ही सहजता से बताया, तीनों गुड़ियाँ देखने में एक जैसी हैं, किंतु इन्हें तीन श्रेणी में बांटा जा सकता है, प्रथम श्रेणी, मध्यम और निम्न श्रेणी। अपने कथन को सिद्ध करने के लिए Tenaliram ने एक पतला तार तीनों गुड़ियों के कान में डाला और बोले, यह पहली गुड़िया निम्न श्रेणी की है। तार इसके कान से होता हुआ मुँह से बाहर आ गया। ऐसे व्यक्ति सुनी हुई बात दूसरों को बता देते हैं। दूसरी गुड़िया मध्यम श्रेणी की है। इसका तार एक कान से होता हुआ दूसरे कान से बाहर आ गया। ऐसे व्यक्ति आपकी बात को कोई महत्व नहीं देते। यह आखिरी गुड़िया उत्तम श्रेणी की है। इसका तार कान से गया परंतु बाहर नहीं आया। ऐसे व्यक्ति विश्वास के पात्र होते हैं, जो बातों को गुप्त रख सकते हैं। Tenaliram का उत्तर सुनकर महाराज, व्यापारी तथा सभाजन प्रसन्न हो गए। व्यापारी ने महाराज से उनकी मंत्रिमंडल व पंडित Tenaliram की दिल खोलकर प्रशंसा की। इस तरह राज्य के गौरव और महाराज के विश्वास की जीत हुई। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि बुद्धिमान व्यक्ति सदा अपने और दूसरों के गौरव की रक्षा करने में सक्षम होता है। धन्यवाद। आपको हमारी कहानी कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा।